हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel student help Hindi में। अगर आपने अपने टेंथ के बाद यहाँ पे commerce लिया हुआ था और आपने अपना ट्वेल्थ कंप्लीट यहाँ पे कर लिया है तो आप एकदम सही वीडियो पे आए हो। मैं यहाँ पे इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप ट्वेल्थ कंप्लीट कर चुके हो तो आपको यहाँ पे कौन-कौन से कोर्सेज मिलने वाले हैं जो कि आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से यहाँ पे कर सकते हो। तो दोस्तों पूरे वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे कितने कोर्सेज होते हैं, क्या ड्यूरेशन रहता है इन कोर्सेज का और इनके करने के क्या-क्या फ़ायदे यहाँ पे होने वाले हैं। सभी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे कौन-कौन से कोर्सेज आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं ट्वेल्थ के बाद। तो यहाँ पे सबसे पहले जो आता है वो है आपका डिप्लोमा कोर्सेज। तो डिप्लोमा प्रोग्राम्स जो आपका होता है वो मेनली टू इयर्स का होता है, ठीक है। यहाँ पे जो ड्यूरेशन रहेगा आपका दो साल का रहने वाला है। कौन-कौन से कोर्सेज रहते हैं यहाँ पे डिप्लोमा में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पूरा लिस्ट बनाया हुआ है कि कौन-कौन से कोर्सेज यहाँ पे रहते हैं। तो सबसे पहला नंबर पे यहाँ पे आ जाता है diploma in travel and tourism. तो अगर आपका इंटरेस्ट ट्रैवल टूरिज्म ये सब में है तो आप इस कोर्स को जरूर कर सकते हैं। इस कोर्स को करने के बहुत सारे फायदे हैं, आपको अच्छे-अच्छे जॉब यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलती है, अच्छी सैलरी यहाँ पे मिलती है। और अगर फिर यहाँ पे बात करें सेकंड जो आपका डिप्लोमा कोर्स है तो वो आपका होने वाला है यहाँ पे डिप्लोमा इन होटल मैनेजमेंट। तो अगर आपको होटल मैनेजमेंट में इंटरेस्ट है, आप चाहते हो कि होटल मैनेजमेंट में अपना career बनाऊं, तो आप इस कोर्स को जरूर कर सकते हो। ड्यूरेशन आपका यहाँ पे दो साल का होने वाला है। दो साल में आपको यहाँ पे सिखाया जाएगा होटल मैनेजमेंट के बारे में और यहाँ पे भी बहुत ही अच्छी सैलरी यहाँ पे दी जाती है, ठीक है। थर्ड नंबर पे बात करेंगे यहाँ पे diploma in air hostess and flight steward. तो यहाँ पे अगर आपका एयर होस्टेस बनने में या फिर फ्लाइट वाले चीज़ों में अगर आपका ज़्यादा इंटरेस्ट है, आप चाहते हैं कि इस चीज़ में अपना career बनाएं, तो आप इस कोर्स को चूज़ कर सकते हो। दो साल का कोर्स होने वाला है। यहाँ पे भी बहुत ही अच्छे जॉब अपॉर्चुनिटी रहते हैं, बहुत ही अच्छी यहाँ पे सैलरी दी जाती है, तो आप इस फील्ड को चूज़ कर सकते हैं। चौथे नंबर पे बात करें यहाँ पे कौन सा कोर्स है, तो आपका है डिप्लोमा इन एजुकेशन। तो यहाँ पे आपको डिप्लोमा की डिग्री दी जाएगी, यहाँ पे आपको सिखाया जाएगा कि कैसे यहाँ पे एजुकेट किया जाता है। मेनली बात करें तो यहाँ पे ये जो है ये टीचिंग लाइन का कोर्स होता है, जहाँ पे आपको टीचिंग के बारे में बताया जाता है कि आपको कैसे यहाँ पे टीचिंग अपना इम्प्रूव करना है, कैसे बच्चों को पढ़ाया जाता है, तो यही सब यहाँ पे बताया जाता है। अब बात कर लेते हैं दूसरे प्रोग्राम्स के बारे में। ये तो बात हो गई आपका डिप्लोमा प्रोग्राम्स के बारे में। अब बात कर लेते हैं दूसरे प्रोग्राम्स के बारे में। तो यहाँ पे आता है आपका डिग्री प्रोग्राम्स, जिसमें कि आपको यहाँ पे डिग्री प्रोवाइड की जाती है। ये सारे जितने भी कोर्सेज यहाँ पे मैंने लिस्ट किए हैं वो आपका थ्री से फाइव ईयर का ड्यूरेशन का होता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे कौन सा कोर्स है, तो आपका है bcom या bcom ऑनर्स, ठीक है। तो bcom तो आप जानते ही है बैचलर इन commerce, ठीक है। तो आप यहाँ पे इसको कर सकते हैं। ये मेनली यहाँ पे थ्री इयर्स का कोर्स होता है, ठीक है। तो आप इसको ट्वेल्थ के बाद यहाँ पे कर सकते हो। फिर यहाँ पे अगर बात करें हम दूसरे कोर्सेज के बारे में, तो यहाँ पे आपका आता है BBA LLB और BA LLB। तो आप यहाँ पे अगर commerce स्ट्रीम से 12th किए हुए, तो आप यहाँ पे bba LLB या फिर BA LLB भी कर सकते हो, ठीक है। थर्ड में बात कर लें तो यहाँ पे है bba एंड BBM, तो आप यहाँ पे bba और BBM भी कर सकते हो। ये भी आपका यहाँ पे 4 साल का होता है, ठीक है। अगर बात कर ले बीसीए और bcom कंप्यूटर्स का, तो ये भी आप यहाँ पे कर सकते हो। बीसीए आप जानते ही हो, और bcom कंप्यूटर्स मतलब आप यहाँ पे bcom की डिग्री लेते हो, बट इसका स्पेसिफिक जो रहता है वो आपका कंप्यूटर्स रहने वाला है। फिर यहाँ पे लास्ट नंबर पे बात कर ले तो आपका है बीए इकोनॉमिक्स, तो आप यहाँ पे मतलब आप यहाँ पे मेन अपना इकोनॉमिक्स स्ट्रीम चूज करके यहाँ पे बीए भी कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं थर्ड प्रोग्राम के बारे में, तो वो आपका होने वाला है यहाँ पे प्रोफेशनल प्रोग्राम। इसकी ड्यूरेशन जितनी भी रहती है वो यहाँ पे रहती है 3 इयर्स से ज्यादा की, ठीक है, 3 इयर्स या फिर 3 इयर्स से ज्यादा, यहाँ पे 4 5 6 भी हो सकता है। बात करें यहाँ पे प्रोफेशनल प्रोग्राम में कौन-कौन से कोर्सेज आते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। सबसे पहला आता है आपका ca प्रोग्राम, फिर सेकंड आता है आपका ICWA प्रोग्राम, फिर आता है आपका cs प्रोग्राम, फिर आता है आपका CFA प्रोग्राम। अगर आप यहाँ पे प्रोफेशनल प्रोग्राम का कोई सा भी कोर्स करते हो तो आपको यहाँ पे बहुत ही हाई बजट सैलरी मिलता है, बहुत ही अच्छी यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटी है। हाँ, यहाँ पे आपको यहाँ पे बहुत सारा कंपटीशन मिलेगा, तो आप यहाँ पे अगर बहुत ही अच्छे हैं पढ़ने में तो आप इस कोर्स को चूज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो आपका पेमेंट मिलने वाला है, जो आपकी यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है, वो बहुत ही हाई बजट होने वाली है। यहाँ पे जो स्टार्टिंग पैकेजेस रहते हैं वो आपके लैक्स में शुरू होते हैं, तो आप यहाँ पे अच्छी अर्निंग भी कर सकते हो। ये कोर्सेज थोड़े हार्ड होते हैं, बट आप अगर यहाँ पे करना चाहें तो आप इस कोर्स को जरूर कर सकते हो। तो दोस्तों, इस पूरे वीडियो में बस इतना ही जानकारी देना था आपको। आप यहाँ पे 12th के बाद कौन-कौन से कोर्सेज यहाँ पे कर सकते हो। यहाँ पे 3 टाइप के होते हैं, प्रोफेशनल प्रोग्राम हो जाते हैं आपके, उसके बाद हो जाते हैं डिग्री प्रोग्राम, और उसके बाद हो जाते हैं आपके डिप्लोमा प्रोग्राम। तो सभी में बहुत सारे कोर्सेज हैं। आप अपने स्पेसिफिक जिस भी डिपार्टमेंट में आपको यहाँ पे अच्छा लगता है या फिर आपका ज़्यादा इंटरेस्ट है तो आप उस हिसाब से अपना कोर्स चूज कर सकते हो और उस पर अपना फर्दर स्टडीज ऑन कर सकते हो। तो दोस्तों, आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन या फिर कोई सुझाव है तो आप उसको कमेंट में बता सकते हो। और दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले, ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस, इंफॉर्मेटिव वीडियोस हमारे चैनल पे सबसे पहले मिल जाए।